Hello beauties, welcome back to my channel Beauty Pooja. तो बहुत ही इजी तरीके से जो है हम अपने घर पे अपने पैरों का कालापन, काली परत और पैरों की जितनी भी गंदगी है सारा सब कुछ बहुत ही कम खर्च में बहुत ही इजीली निकाल सकते हैं। आज के वीडियो में मैं आप सबके साथ बहुत ही आसान मेथड के साथ आप लोगों को बताने वाली हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव और बहुत ही ज़्यादा आसान है। ये जितना ज़्यादा आसान है उतना ही इफ़ेक्टिव भी है। अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है, आप सभी के लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रहती है, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और आगे भी अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। आपके पास जो भी शैम्पू का पाउच है वो आप यूज़ कर सकते हैं। ये मेथड जो है ये आपको करना है जब आप शावर लेने जाते हो तब। इसको वीक में दो से तीन बार ज़रूर करें। जितने भी डेड स्किन, डेड सेल्स हमारे पैरों में जमा हो जाते हैं, अगर आप इसे ट्राई करेंगे तो आपको कभी भी पार्लर जाके Pedicure करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके पैर बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ नज़र आएंगे। तो अब इस मेथड को करना कैसे है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है एक शैम्पू का पाउच। तो अब मैंने लिया है इधर छोटा सा टब। तो अब हमको इस टब में लेना है गर्म पानी, और गर्म पानी उतना ही जितना आपके पैर डिप हो जाए। आप वार्म वाटर भी ले सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, उसमें आप कोई भी शैम्पू डाल सकते हैं। अगर आपके पास शैम्पू नहीं है तो आप शावर जेल भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने लेमन को लिया है और लेमन बहुत ही अच्छे से डेड स्किन एंड डर्ट को रिमूव करता है। आपको हाफ लेमन को स्क्वीज करना है और हाफ लेमन इनफ है वन टाइम के लिए। अब इसमें एक चम्मच नमक डालना है। जिनके क्रैक हील्स होते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, उसको ये सॉल्ट सॉफ्ट एंड स्मूथ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सारे चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। उसके बाद आपको करना है इसमें पैरों को डीप। दो से तीन मिनट आपको इसमें रखना है। उसके बाद जिस लेमन को स्क्वीज़ किया था उसको ही लेके अच्छे तरीके से पैरों में रब करना है। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी है और बहुत ही ज़्यादा आसान भी। इससे आपके क्रैक सील की जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। तो अब हमने लेमन को अच्छे से रब करने के बाद अच्छे वाटर से पैर को वॉश कर लेना है। उसके बाद शॉवर लेके बाहर आने के बाद आपको अपने पैर को मॉइस्चराइज़र भी लगाना है। मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इससे आपके पैर बहुत ही ज़्यादा अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। वीक में दो से तीन बार आपको ये रेमेडी ट्राई करना है और इसका इफेक्टिव रिजल्ट आपको कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना एंड प्यारा सा कमेंट कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।